सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 30 जनवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। और आज मैं आपको बता रहा हूं कि आज का सेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हर एक क्वेश्चन नंबर वन क्वेश्चन है। मतलब ये सेशन को तो आप मार्क करके रख लेना, यहां से डेफिनेटली मैं गारंटी ले रहा हूं इस सेशन से एक न एक प्रश्न आपको आपके एग्जाम में जरूर मिलेगा। इस तरह का सेशन है ये। और आपको पता है सेशन के लास्ट में लास्ट डे के Current Affairs का क्विक रिवीजन करेंगे, फिर उसके बाद 2022 के टॉप 10 क्वेश्चंस का क्विक रिवीजन करेंगे और फिर टॉप 5 STATIC क्वेश्चंस का भी मैं क्विक रिवीजन कराऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखो प्रश्न क्या है कि australian open 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा नोवाक जोकोविच ने। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन, इसमें मेन सिंगल टाइटल की हम लोग बात कर रहे हैं, उसको जीत लिया है नोवाक जोकोविच ने। एक प्रश्न बन जाएगा आपके माइंड में कि ये कहां से हैं? ये सर्बिया से हैं, सर्बिया के टेनिस प्लेयर हैं। दूसरा प्रश्न बनेगा इन्होंने किसको हराया? इन्होंने स्टेफानोस सित्सिपास को हराया है, ये ग्रीस के टेनिस प्लेयर हैं। और इस तरह से नोवाक जोकोविच का ये 10वां ऑस्ट्रेलियन ओपन खिताब है। और इसी के साथ मैं आपको बता दूं नोवाक जोकोविच ने राफेल नडाल की बराबरी कर ली है, मतलब अब दोनों के पास 22-22 ग्रैंड स्लैम है। मतलब अभी तो आपको याद रखना है australian open 2023 में मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने। और अगर आपसे पूछा जाए वुमेन सिंगल का टाइटल किसने जीता, तो हमने पढ़ा था आर्यना सबालेंका ने जीता है। वो कहां से हैं? वो बेलारूस की प्लेयर है। उन्होंने किसको हराया था? एलेना रिबाकिना को हराया था, जो कि कजाकिस्तान से हैं। और एक बार फिर मैं आपको बता दूं साल में 4 ग्रैंड स्लैम होते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon Open और यूएस ओपन। क्या STATIC प्रश्न बनता है यहां से, कौन सा ग्रैंड स्लैम किस कोर्ट पे खेला जाता है? बड़ा सिंपल है, पहला और आखिरी वाला हार्ड कोर्ट पे होता है, फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पे होता है और विंबलडन ओपन जो सबसे पुराना है ये ग्रास कोर्ट पे होता है। अगर आपसे पूछा जाए वर्ल्ड टेनिस डे कब मनाते हैं, तो मार्च के पहले सोमवार को मनाया जाता है। और अभी आपको याद होगा बिली जीन किंग कप किसने जीता था, जिसका पहले नाम फेड कप हुआ करता था। ये महिलाओं का टेनिस टूर्नामेंट है, अभी इसको स्विट्जरलैंड ने जीत लिया ऑस्ट्रेलिया को हरा करके। कहाँ पे हुआ था ये? ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुआ था। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए हाल ही में महिला अंडर 19 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब किसने जीत लिया? तो आंसर होगा भारत ने। तो शेफाली वर्मा के नेतृत्व में भारत ने पहली बार महिला under 19 T twenty world cup खिताब जीत लिया है। ये प्रश्न इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि पहली बार भारत ने कोई महिला आईसीसी टूर्नामेंट को जीता है। अच्छा, एक प्रश्न ये बनेगा कि भारत ने किसको हराया? तो भारत ने इंग्लैंड को हराया है। वैसे आपको बता दूं इससे पहले भारत 2005 और 2017 के महिला विश्व कप और 2020 के महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का उपविजेता रहा था, लेकिन इस बार विजेता बन गया। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। अच्छा, कुछ और इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, आपको याद हो तो बताओ कि अंडर 19 विश्व कप जो कि 2022 में हुआ था, वेस्ट इंडीज में हुआ था, वो उसको किसने जीता था?
उसको भी भारत ने ही जीता था और उसमें भी भारत ने इंग्लैंड को ही हराया था। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि ब्लाइंड टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 जो भी दिसंबर में हुआ था, दिसंबर 2022 में भारत में हुआ था वो, उसको किसने जीता? उसको भी भारत ने जीता था बांग्लादेश को हरा करके। आपसे पूछे कि आईपीएल 2022 जो कि इसका पंद्रहवां संस्करण था जो भारत में हुआ था, उसको गुजरात टाइटंस ने जीता था राजस्थान रॉयल्स को हराकर। और अगर आपसे पूछे कि ICC T twenty world cup 2022 जो कि ऑस्ट्रेलिया में हुआ था, उसको किसने जीता? इंग्लैंड ने जीता था पाकिस्तान को हरा करके। और आपको याद होगा ICC women's cricket world cup 2022 जो कि न्यूजीलैंड में हुआ था, उसको ऑस्ट्रेलिया ने जीता था इंग्लैंड को हरा करके। तो ये साथ में जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं ना, वैसे तो ये आप Current Affairs में पढ़ चुके हो, आपको लगेगा ये तो हमें आता है, लेकिन रिवीजन करना जरूरी है, इसीलिए हर क्वेश्चन के साथ मैं उससे संबंधित प्रश्न आपको रिवाइज करवाता हूँ। मेरे से जितना हो सकता है उतने पॉइंट में लिमिटेड समय में आपको देने की कोशिश करता हूँ, लेकिन अगर एक्स्ट्रा आप क्वेश्चन चाहते हो तो उसके लिए मैंने आपका क्विज बना दिया है, Topic Wise क्विज बना दिया है आपकी CRACK EXAM Application में। वहां जाकर से जिससे भी संबंधित प्रश्न आप देखना चाहते हो, मेले त्योहार पे देखना चाहते हो, स्पोर्ट्स वाले, अवार्ड्स वाले, Application वाले, वो सब आपको वहां पे मिल जाएंगे। CRACK EXAM Application इंस्टॉल कर लो, नहीं करा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और जितना रिवीजन कर सकते हो, जितनी मेहनत कर सकते हो उतनी मेहनत करो और सफलता को गले लगाओ। अभी हम बढ़ते हैं आगे। अब ये लीजिए एक और धमाकेदार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीत लिया? तो आंसर होगा जर्मनी ने। अब पहला प्रश्न तो ये बन जाएगा कि ये जो पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 है, इसका आयोजन कहां पे हुआ? भारत में हुआ। भारत में भी कहां पे? उड़ीसा में। किसने जीता? जर्मनी ने जीता। और इस तरह जर्मनी ऑस्ट्रेलिया, नीदरलैंड और पाकिस्तान के बाद पुरुषों के हॉकी विश्व कप के तीन संस्करण जीतने वाली चौथी टीम बन गई है। मतलब तीसरी बार जीता इसने ये खिताब। इस बार की बात करें जर्मनी ने किसे हराया, तो बेल्जियम को हराया है। तो पहले स्थान पे नीदरलैंड है, सेकंड पे बेल्जियम है और तीसरे स्थान पे कौन है? नीदरलैंड रहा। और अभी ये जो उड़ीसा में ये जो mens hockey world cup हुआ, पूछें अगर कौन सा संस्करण था तो पंद्रहवां संस्करण। अच्छा मुझे ये बताओ, हॉकी इंडिया के भी अध्यक्ष कौन बने थे? तो आंसर होगा दिलीप टिर्की। ये इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट का प्रश्न है। और एक और बताओ, अंतरराष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष अभी नए बने थे, उनका नाम क्या है? मोहम्मद इकराम है। बाकी आपको बताइए अभी भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम ये बना है आपके उड़ीसा के राउरकेला में, जहां पे ये मैच हुए थे अभी इसके इसके मैच उड़ीसा के भुवनेश्वर और राउरकेला में हुए थे। लेकिन भारत का जो सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम है ये आपको मिलेगा उड़ीसा के राउरकेला में, जिसका नाम बिरसा मुंडा जी के नाम पे रखा गया है। और बताओ मुझे कि पंजाब में जो मोहाली हॉकी स्टेडियम है उसका नाम किसके नाम पे रखा गया था? बलबीर सिंह सीनियर के नाम पे। अच्छा अगर आपसे पूछा जाए इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? लुजैन स्विट्जरलैंड में है। तो याद रखना बड़ा सीधा सा प्रश्न है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जर्मनी ने जीता बेल्जियम को हरा के। बढ़ते हैं आगे।
और गाइज अगर सेशन आपको अच्छा लगे, मजेदार लगे, अगर आपको इसमें मेरी मेहनत दिखे और आपको इससे फायदा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ में या जो भी आपका स्टडी ग्रुप है वहां पे प्लीज एक बार इसे शेयर जरूर कर देना मेरे कहने पे। ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट कर रहा हूं, मना मत करना। अभी हम बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, अभी चेक गणराज्य के राष्ट्रपति कौन बने? तो आंसर होगा पेट्र पावेल बने। तो नाटो सैन्य समिति के पूर्व अध्यक्ष रहे पेट्र पावेल ये अभी चेक रिपब्लिक के राष्ट्रपति बन गए हैं। अच्छा देखो, इनको याद रखने की एक ट्रिक बनाई है, कैसे याद रख सकते हो? अभी आपको पता है सबसे महंगी चीज क्या हो गई है। वैसे तो हर चीज महंगी हो गई है, लेकिन पेट्रोल महंगा हो गया। पेट्रोल मतलब आज ये कंडीशन है कि हम बाइक निकालते हैं तो पहले चेक करते हैं कि भैया पेट्रोल कितना है। और बचपन के दिन अगर आपको याद हो, जब पेट्रोल सस्ता हुआ करता था सत्तर रुपए के आसपास, पर उस टाइम जेब में पैसे नहीं रहते थे, तो हमें तो तब भी पेट्रोल चेक ही करना पड़ता था। और तब कितने का पेट्रोल डलाते थे हम? हम पौवा डलाते थे दस रुपए का, बीस रुपए का। किस किस को याद है? क्या आपने भी कभी ऐसा किया है? तो देखो इसी से हमारे को ये याद हो जाएगा नाम। चेक करते हैं हम पेट्रोल को, तो चेक से बन जाएगा चेक रिपब्लिक, चेक गणराज्य। क्या चेक करते हैं भैया? पेट्रोल चेक करते हैं, गाड़ी हिला करके देखते हैं, तो पेट्रोल से बन जाएगा पेट्र। और बचपन में हम पेट्रोल का पौवा डलाते थे दस रुपए का, तो पौवा से बन जाएगा पावेल, पेट्र पावेल। एक हल्की सी हिंट चाहिए हमें बस, ऑप्शन तो होंगे ही सही हमारे सामने। और सबसे मजेदार बात बताऊं, जब वो पौवा हम गाड़ी में डालते थे ना, तो आधा पेट्रोल जाता था और आधा फैल जाता था। तो फैल जाने से आपको यहाँ के प्रधानमंत्री का नाम भी याद हो जाएगा, जो अभी कुछ समय पहले ही बने थे, एक आध महीने पहले। उनका नाम है पेट्र फियाला। तो पेट्र फियाला और पेट्र पावेल, अब ये आप नहीं भूलोगे। देखो चेक गणराज्य की कैपिटल होती है प्राग, करेंसी है चेक कोरुना। एक प्रश्न याद रखना कि दुनिया का सबसे लंबा सस्पेंशन ब्रिज कहां पे खुला है? तो आंसर होगा चेक रिपब्लिक में, जिसका नाम क्या है? स्काई ब्रिज 721, 721 मीटर इसकी लंबाई है। बाकी अगर आपसे पूछे अभी न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री कौन बने, जेसिंडा अर्डर्न के बाद क्रिस हिपकिंस, डेनमार्क के प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिक्सन बने और आयरलैंड के बने हैं लियो वरादकर। अच्छा एक नाम जरूर आएगा आपके एग्जाम में कि मिस्र के राष्ट्रपति का नाम बताओ। अब इनका नाम न्यूज में है क्योंकि अभी हमारे चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर ये चीफ गेस्ट थे, इसलिए इनका नाम STATIC में पूछा जा सकता है। क्या नाम है? अब्दुल फतेह अल सीसी। तो ये नाम याद रखना। अच्छा आप में से कौन इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताना। और आपको ये वीडियो किसने सजेस्ट किया, क्या आपको ये वीडियो का पता कैसे लगा, मुझे एक बार ये भी जानना है। अगर हो सके तो बताएं। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी तीसरा वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल 2023 ये कहां पे मनाया गया? तो आंसर होगा कोहिमा। तो अभी 24 से 25 फरवरी 2023 तक जैविक संतरे की फसल को चिन्हित करने के लिए नागालैंड के रसोमा गांव में ऑरेंज फेस्टिवल के तीसरे संस्करण का आयोजन किया गया। याद रखना ये संतरा उत्सव गांव से कटे हुए संतरे को प्रदर्शित करने के लिए आयोजित किया जाता है। और ये जो रसोमा गांव है यहाँ पे शुद्ध जैविक संतरे की खेती की जाती है। अच्छा अगर आपसे पूछे अभी फरवरी 2023 में खादी उत्सव 2023 का आयोजन कहाँ पे होना है, तो आंसर होगा मुंबई में। और अभी जम्मू कश्मीर फरवरी में ही अपने पहले सरस मेले का आयोजन करेगा। और अभी जनवरी में बाजरा और जैविक उत्पादों पर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला ये बंगलुरु में आयोजित किया गया। और याद रखना 2023 ये बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है। और अभी जनवरी में ही आठवें भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन किया गया भोपाल में। अभी जनवरी में माघी मेले का आयोजन किया गया था आप में। और माघ बिहू फेस्टिवल ये मनाया गया असम में। बिहू फेस्टिवल आप जानते ही हो। गंगा सागर मेले का आयोजन कहाँ हुआ? पश्चिम बंगाल में। अभी चेर चेरा महोत्सव मनाया गया था छत्तीसगढ़ में। धानु जात्रा महोत्सव मनाया गया उड़ीसा में। पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तट महोत्सव अभी मनाया गया था केरल में। संगाई फेस्टिवल कहाँ होता है? मणिपुर में। और लूसोफोन महोत्सव आपने मनाया था गोवा में। अभी अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन हुआ था, हरियाणा के कुरुक्षेत्र में होता है। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट महोत्सव फेस्टिवल है, इनको भी ध्यान रखना। ये भी हाल ही में एक आध महीने में मनाए गए हैं, मैंने आपको सारे रिवाइज करवा दिए। मतलब एक आध महीने के जितने भी आपके फेयर एंड फेस्टिवल मेले महोत्सव से प्रश्न बने थे, वो इस प्रश्न में हमने रिवाइज कर लिए हैं, ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में एनएमडीसी ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो आंसर होगा निखत जरीन को। एनएमडीसी ये इस्पात मंत्रालय यानी कि स्टील मिनिस्ट्री के तहत देश की सबसे बड़ी लोह अयस्क, आयरन और नवरत्न खनन कंपनी है, माइनिंग कंपनी है। फुल फॉर्म क्या होती है? नेशनल मिनरल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। और अभी इसी ने निखत जरीन को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। देखो यहाँ से एक STATIC प्रश्न ये भी बनेगा कि निखत जरीन का संबंध किस खेल से है, पूछा जा सकता है भाई, तो आंसर होगा बॉक्सिंग से। और इनका नाम आपने ज्यादा भी नहीं तो 2022 में दो बार तो जरूर सुना होगा, जब इन्होंने दो बड़े कारनामे किए थे। वैसे ये है कहाँ से? ये तेलंगाना से है। एक तो इन्होंने 2022 में महिला मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप में गोल्ड जीता था। वो चैंपियनशिप भी याद रखना कहाँ हुई थी? इस्तानबुल टर्की में। वैसे टर्की का नाम अभी चेंज हो गया, तुर्की ये कर दिया गया। और 2022 में जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे ना बर्मिंघम यूके में, याद आया, उसमें भी इन्होंने गोल्ड जीता था। इसीलिए मैंने आपको कहा ज़्यादा नहीं तो दो बार तो याद ही होगा, इनका नाम आपको सुना ही होगा, बशर्ते daily current affairs आप लोग पढ़ते हो। बाकी आप जानते हो अभी स्मृति मंधाना, अभी हर्बल लाइफ न्यूट्रिशन इंडिया ने इनको अपना न्यूट्रिशन स्पॉन्सर चुना था। शेफाली वर्मा Bank ऑफ बड़ौदा की ब्रांड एम्बेसडर बनी, तो अनुष्का शर्मा प्यूमा इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी। रवि शास्त्री की बात करें तो ये फैन कोड के बने थे। सौरव गांगुली अभी बंधन Bank के बने और ड्रीम सेट गो के भी ब्रांड एम्बेसडर हैं। गरुड़ एरोस्पेस के ब्रांड एम्बेसडर बने थे एम एस धोनी और नावी के भी बने थे। और blind T twenty world cup जो हुआ अभी, उसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए थे युवराज सिंह। तो ये भी नाम ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए, देश की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल निर्माण फैक्ट्री कहां पे बनेगी? तो आंसर होगा उत्तराखंड में। वैसे तो आपको पता है सोलर पैनल बनाने की कई सारी फैक्ट्रियां आपको भारत में मिल जाएगी, पर यह देश की पहली ऐसी फैक्ट्री होगी जो हरित ऊर्जा पर आधारित होगी। हरित ऊर्जा मतलब ग्रीन एनर्जी, अक्षय ऊर्जा जिसे आप बोलते हो, रिन्यूएबल एनर्जी। और कहां पे बनेगी ये? उत्तराखंड के रुद्रपुर में। यहाँ पे सोलर पैनल बनाए जाएंगे। और कौन बनाएगा? ल्यूमिनस पावर टेक्नोलॉजीज। ल्यूमिनस की बैटरीज आती है ना, तो वही कंपनी बनाएगी। अच्छा, मैं आपसे प्रश्न पूछूं एक, अभी उत्तर भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर परियोजना का उद्घाटन कहां पे किया गया था? तो आंसर होगा चंडीगढ़ में। वैसे भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट ये बनेगा मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में, नर्मदा नदी पर ओमकारेश्वर बांध में, जिसकी कैपेसिटी है 600 मेगावाट। और आप जानते हो सौर ऊर्जा से संचालित दुनिया का पहला एयरपोर्ट कौन सा है? कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। आप बताओ देश का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव कौन सा? गुजरात का मोडेरा गांव। अच्छा, एक और प्रश्न का उत्तर दो, देश का पहला पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम, इसका उद्घाटन कहां पे किया गया? गुजरात के गांधीनगर में। एक और प्रश्न का उत्तर दो कि जो हिमाचल प्रदेश है ना, इसने कब तक पहला ग्रीन राज्य बनने का लक्ष्य रखा? तो आंसर होगा 2025 तक। और 2025 से आप याद रख सकते हो जो जापान की कैपिटल है टोक्यो, इसने किस वर्ष के बाद बनने वाले घरों के लिए सोलर पैनल को अनिवार्य कर दिया, मतलब इनकी छतों पे सोलर पैनल लगेंगे 2025 के बाद जितने भी घर बनेंगे यहाँ पे। तो किस वर्ष के बाद? 2025 के बाद। और सोलर एविएशन फ्यूल का उपयोग करने वाली दुनिया की पहली एयरलाइन कौन सी बनी? Swiss international airline. अब देखो प्रश्न तो एक है, लेकिन इससे अनेक प्रश्न हम लोगों ने कर लिए और ये अनेक भी सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करूंगा सेशन आपको अच्छा लग रहा होगा और लास्ट में जब हम रिवीजन करेंगे तब और मजा आने वाला है। तो कस के अपनी पेटियों के सीट बेल्ट बांध दीजिए, अभी हम और मजे करने वाले हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए australian open 2023 में मिक्स्ड डबल का खिताब किसने जीत लिया? तो आंसर होगा राफेल माटोस और लुइसा स्टेफनी ने। मिक्स्ड डबल का मतलब क्या हो गया? इसमें दो खिलाड़ी होते हैं, एक पुरुष होता है और एक महिला होती है। अब आप कहोगे कि ये मैं प्रश्न आपको क्यों बता रहा हूं, हम तो मेन सिंगल या वुमेन सिंगल वाला ही पढ़ते हैं ना। इसका कारण मैं अभी आपको बताता हूं। तो पहले तो ये देख लो कि 2023 में जो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ, इसमें मिक्स्ड डबल का टाइटल जीता है राफेल माटोस और लुइसा स्टेफनी ने। ये दोनों ब्राजील के प्लेयर हैं। अब ये प्रश्न मैं आपको इसलिए करा रहा हूं या ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इन्होंने इसमें भारत को हराया है, या यूं कहूं कि भारत इसमें उपविजेता रहा। और भारत से कौन-कौन खिलाड़ी थे इसमें? सानिया मिर्जा थी और रोहन बोपन्ना थे। इसलिए प्रश्न हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सानिया मिर्जा और रोहन बोपन्ना को हराया किसने या कौन जीत गया? तो ऐसे याद रख लो, राफेल की स्टेफनी जीत गई। गाड़ी की स्टेपनी होती है स्टेपनी, तो उस स्टेपनी से याद रख लो, राफेल की स्टेपनी जीत गई। और अगर मैं आपसे पूछूं अभी टेनिस प्रीमियर लीग जो हुआ था भारत में, उसको किसने जीता था? हैदराबाद स्ट्राइकर्स ने जीता था। ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी हाल ही में थाईलैंड में येलो बैंड डिजीज का प्रकोप देखा गया, यह रोग किसे प्रभावित कर रहा है? तो आंसर होगा समुद्री प्रवाल को। तो यह है येलो बैंड डिजीज, यह भी थाईलैंड में देखा गया है। और ये किसे प्रभावित कर रहा है? समुद्री प्रवाल होते हैं ना, जिसे हम अंग्रेजी में कोरल रीफ कहते हैं, उसे प्रभावित कर रहा है। इसके कारण समुद्री प्रवाल का रंग पीला हो रहा है और उसके बाद ये नष्ट हो रही है। तो इसका रंग जो पीला हो रहा है ना, उसी कारण से इस डिजीज को नाम दिया गया येलो बैंड डिजीज। और इस डिजीज का अभी कोई ज्ञात इलाज भी नहीं है। और ये डिजीज हो क्यों रही है, ऐसा क्यों हो रहा है? तो वैज्ञानिकों का मानना है कि जलवायु परिवर्तन के कारण और अत्यधिक मछली पकड़ने, प्रदूषण और पानी के बढ़ते तापमान के कारण ऐसा हो रहा है। अच्छा, प्रवाल भित्ति आपने कई बार सुना होगा, कोरल रीफ, पर यह होता क्या है, ये माइंड में आया कभी? तो अगर मैं आपको शॉर्ट में समझाने की कोशिश करूं तो समुद्र के भीतर स्थित ये एक चट्टान है। एक्चुअली में समुद्र में एक बहुत छोटा जीव होता है जिसे प्रवाल या मूंगा या अंग्रेजी में कोरल कहते हैं। वो शंख के अंदर रहता है और वो समूह में रहता है, ग्रुप्स में। और जब लाखों करोड़ों शंख एक दूसरे से चिपक जाते हैं तो वो पत्थर की चट्टान जैसा लगता है, उन्हीं को रीफ कहा जाता है। तो कोरल से बना रीफ क्या कहलाएगा? Coral reef. हिंदी में बोलोगे तो मूंगे से बनी चट्टाने मूंगा चट्टाने कहलाती है। और ये भी पूछा पूछा जा सकता है कि ये किसकी बनी होती है, तो कैल्शियम, भाई शंख ही तो बने हुए, शंख से ही तो बनी हो चट्टाने। याद रखना इन्हें समुद्री वर्षा वन भी कहते हैं, रेन फॉरेस्ट ऑफ सी। और दुनिया की सबसे बड़ी यानी कि ग्रेट बैरियर रीफ, जिसे विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कहेंगे, ये आपको मिलेगी ऑस्ट्रेलिया में। ये प्रश्न एग्जाम में आता है, ध्यान रखना। हम बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है कि विशेष धातु से बना दुनिया का सबसे बड़ा चाकू ये कहां पे लगाया गया? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश में। तो अभी उत्तर प्रदेश के रामपुर में चौहर चौक पर रामपुरी चाकू की करीब 20 फीट लंबाई वाली एक विशाल आकृति लगाई गई है, जिसके नीचे लिखा हुआ है दुनिया का सबसे बड़ा चाकू। रामपुरी चाकू आपने सुना होगा ना, बस उसी तरह का है। और अगर पूछोगे ये किस धातु का बना है, तो ये ब्रास और स्टील से बनाया गया है, जिसकी कीमत है लगभग 45 लाख रुपए। 45 लाख रुपए का रामपुरी चाकू। अब बस यही घट गया था। ठीक है, अब हम क्या कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम बहुत कुछ कर सकते हैं। अभी हम लास्ट डे के Current Affairs का क्विक रिवीजन करेंगे, फिर 2022 के टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का क्विक रिवीजन करेंगे, और, और उसके बाद भी हम नहीं थमेंगे। उसके बाद हम टॉप 5 STATIC क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। और हमारा एक काम पेंडिंग है, टॉप 5 साइंस के क्वेश्चन को ऐड करना। और मैंने आपको पहले बोल दिया कि वीडियो पे अगर स्टूडेंट्स का रेस्पॉन्स रहता है तो हम उसे भी जल्दी स्टार्ट कर देंगे, ताकि मुझे ये भी तो पता लगे कि आप लोग मुझे कितना सपोर्ट कर रहे हो, कि मैं मैं ही पागलों की तरह बस लगा पड़ा हूं आप लोगों के लिए। अब आप लोग शेयर करोगे तो रेस्पॉन्स मिलेगा, स्टूडेंट्स बढ़ेंगे तो मुझे दिख जाएगा, क्योंकि ताली कभी भी एक हाथ से नहीं बजती है मेरे दोस्त। मैं तो हाथ बढ़ा चुका हूं, अब आपकी बारी है। चलो अभी करते हैं हम रिवीजन। तो कल आपसे पूछा गया था australian open 2023 में वुमेन सिंगल टाइटल जीता आर्यना सबालेंका ने, बेलारूस की है। फिर आपसे पूछा कि भारत ने कोविड 19 के खिलाफ पहला made in India nasal vaccine जिसका नाम है इनकोवैक, ये लॉन्च किया। इस टीके को किसने बनाया? भारत बायोटेक ने। फिर आपसे पूछा था अभी किस देश के द्वारा दुनिया के पहले फोटोनिक आधारित क्वांटम कंप्यूटर का निर्माण किया जा रहा है, तो आंसर होगा कनाडा।
अगला प्रश्न था कि अभी किस राज्य में नवीं से लेकर बारहवीं कक्षा की किशोरियों को सशक्त बनाने के लिए प्रोजेक्ट एस्पिरेशन लॉन्च किया गया? तेलंगाना में। अगला प्रश्न है, अभी अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन के द्वारा वायु सेना ब्रिगेडियर जनरल के पद के लिए किसे नामित किया गया? राजा चारी को। और अभी डेटा गोपनीयता दिवस हमने मनाया 28 जनवरी को। और केंद्र सरकार ने मुगल गार्डन का नाम बदल के क्या कर दिया? अमृत उद्यान कर दिया। और बताओ भारत के द्वारा किस देश के साथ 100 से अधिक चीते प्राप्त करने का समझौता किया गया? तो आंसर होगा साउथ अफ्रीका। फिर बताओ राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा कितने वीरता पुरस्कारों की मंजूरी दी गई? 412। और बताओ संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष कौन है जो भारत दौरे पर है? तो आंसर होगा साबा कोरोसी। अब हम करेंगे 2022 के टॉप 10 प्रश्नों का क्विक रिवीजन। तो बताइए अभी सितंबर 2022 में किस फुटबॉल क्लब ने अपना पहला और डूरंड कप का 131वां संस्करण जीता? तो आंसर होगा बंगलुरु फुटबॉल क्लब ने। किसे हराया? मुंबई सिटी फुटबॉल क्लब को। फिर बताओ अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 ये किस देश में खेला जाएगा? तो आंसर होगा दक्षिण अफ्रीका में। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय लाल पांडा दिवस कब मनाया गया? 17 सितंबर को। एक्चुअली में सितंबर के तीसरे शनिवार को होता है ये, तो 2022 में 17 सितंबर को मनाया। फिर बताओ कौन सा Bank एशिया 2022 में सर्वश्रेष्ठ कार्यस्थलों की सूची में शामिल होने वाला एकमात्र भारतीय Bank बना? फेडरल Bank. इसका हेडक्वार्टर अलुवा केरल में है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश कौन सा बना? अंडमान निकोबार। अगला प्रश्न है, सितंबर 2022 में मोरक्को में विश्व पैरा एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स में रजत पदक किसने जीता? तो आंसर होगा देवेंद्र झाझरिया ने। याद रखना ये पैरा जेवलिन थ्रो प्लेयर हैं, राजस्थान से बिलोंग करते हैं ये, और पद्म भूषण प्राप्त करने वाले पहले पैरा एथलीट हैं ये। अभी टोक्यो पैरालंपिक 2020 में सिल्वर जीता था इन्होंने। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने दौलताबाद किले का नाम बदलकर देवगिरी किला करने की घोषणा की? महाराष्ट्र ने। अगला प्रश्न है, 2023 में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो आंसर होगा भारत। भारत जी ट्वेंटी की भी कर रहा है और एस सी ओ की भी कर रहा है। और अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस कब मनाया गया? तो 18 सितंबर आंसर होगा। अब टॉप 5 STATIC क्वेश्चन भी देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न पूछ रहे हैं कि साउथ अफ्रीका में घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? तो आंसर होगा वेल्ड्स, वेल्ड्स घास के मैदान। अगला प्रश्न है, कूनो नेशनल पार्क ये किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है। अगला प्रश्न है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर ये कब शुरू हुआ था? 1973 में। और अगला है कि अंकोर वाट का प्रसिद्ध मंदिर ये किस देश में है? कंबोडिया में। और अगला है कि संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और अगर इनके बारे में आप लोग डिटेल में जानना चाहते हो तो डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएगा अपनी CRACK EXAM Application में। वहां पे जब आप इनकी क्विज लगाएंगे तो हर क्वेश्चन का डिटेल एक्सप्लेनेशन मैंने वहां पे दे दिया है, क्योंकि यहाँ पे इतना टाइम नहीं है कि मैं आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन दूं, लेकिन वो उपलब्ध करा दिया मैंने आपको CRACK EXAM Application में। अब कल का होमवर्क प्रश्न भी देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि राज्य सरकार ने विनय सामंजस्य पहल शुरू की, तो आंसर होगा कर्नाटक। और फिर से याद दिला दूं, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना।
और हाँ, जाते जाते 29 जनवरी के daily current affairs क्विज के रिजल्ट हमारे पास आ चुके हैं, जिसमें टॉप पर है पुष्पेंद्र सिंह, कॉन्ग्रेचुलेशन पुष्पेंद्र, फिर निपुण, लवकुश, अंशुमा और विक्रम रहे। कॉन्ग्रेचुलेशन आप सभी को। बाकी आप भी क्विज लगा करके इनकी प्रैक्टिस कीजिए अच्छे से। क्विज आपको मिलेगी आपके CRACK EXAM Application में, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। PDF भी आपको वहीं पे मिल जाएगी। और अगर किसी की Application में प्रॉब्लम आ रहा है, खुलने में टाइम ले रही है, तो आप उसको अनइंस्टॉल करें और एक बार फिर से इंस्टॉल करें, सही हो जाएगी। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।